Hello friends, आपके अपने ही चैनल thik hai में स्वागत है। आज इस वीडियो में बात करेंगे शिक्षा विभाग की तरफ से आनंद किशोर बिहार बोर्ड के अध्यक्ष पेश हुए थे कोर्ट में, जहां जज ने उनसे सुनवाई करने से पहले उनसे पूछा कि क्या ये स्कूल है, क्या आपने मैसूर ट्रेनिंग आईएएस हैं तो क्या मैसूर ट्रेनिंग में ट्रेनिंग लिए हैं कि नहीं लिए हैं, कंप्लीट किए या नहीं कंप्लीट, तमाम सवाल उन्होंने बेसिक सवाल पूछे। क्यों? क्योंकि उन्होंने कहा कि ये हमें लक्षण नहीं दिखाई देते हैं आईएएस के। और उन्होंने मैसूर ट्रेनिंग की बार बार जिक्र की। आनंद किशोर चुप रहे, सुनते रहें और उन्होंने बोला कि ये मामला ऐसा कहाँ कैसे हो रहा है, शिक्षा विभाग में बहुत सारे मामले लंबित पड़ी हुई है। इस बात से भी उनकी उनसे पूछताछ हुई और जज बड़े कड़े और स्ट्रिक्ट दिखे। आनंद किशोर से पूछे क्या ये कोर्ट है या स्कूल है, आपका ड्रेस कोड कहाँ है। और उन्होंने बार बार पूछा कि क्या आपने मैसूर में आईएएस ट्रेनिंग में ट्रेंड हुए हैं या नहीं हुए हैं। ये उसके बाद उन्होंने केस की तरफ बढ़े। केस की तरफ बढ़ने पर भी इन्होंने कड़ी रुख अपनाई और वीडियो अगले नेक्स्ट वीडियो में हम लोग देखेंगे, अपलोड करेंगे उसको डिटेल्स में। इतना ही कि शिक्षा विभाग को और सरकार हाई कोर्ट में जो पेश हुए, आज का मामला कुछ थोड़ा स्ट्रिक्ट था, करा था। आगे कुछ देखते हैं क्या अपडेट्स हैं और नेक्स्ट वीडियो में 7thphase से अपडेट और ये केस अपडेट जो अभी हम बात कर रहे हैं स्क्रीन पे आप देख सकते हैं, ये हमारे माननीय जज है, ये आनंद किशोर कोर्ट में पेश हुए हैं शिक्षा विभाग की तरफ से लंबित मामले के लिए। अब यहाँ पे तमाम तरह के अपडेट्स हैं, हम आपको एक एक करके रूबरू करवा देते हैं, उसके बाद हम नेक्स्ट वीडियो में नेक्स्ट अपडेट्स की बात करेंगे। यहाँ आपने पढ़ा था कि फर्जी, देखिए कल हम लोग देखे थे कि फर्जी हस्ताक्षर पे हुई कार्रवाई, आज ये न्यूज निकल के आया है। कल हम लोग देखे थे, कल हम लोगों ने ये वीडियो देखा था कि शिक्षा विभाग कोर्ट में लंबित मुकदमों के निपटारे को चलाएगा अभियान। इसी एवज में आज बिहार के जो अध्यक्ष हैं बिहार बोर्ड के आनंद किशोर पेश हुए थे। यहाँ देखिए किशनगंज में शारीरिक शिक्षकों की बहाली में बंगाल के युवाओं का दबदबा, 45 शारीरिक शिक्षकों में 47 बंगाल के रहने वाले अभ्यर्थियों का हुआ चयन। किशनगंज का केवल एक युवा बन सका शारीरिक शिक्षक, बेरोजगारों ने की डोमिसाइल पॉलिसी लागू करने की मांग। इसी यही कारण है कि 7thphase में आपको डोमिसाइल नीति लागू की जा रही है, ठीक है, ताकि स्थानीय निवास को ज़्यादा से ज़्यादा प्राथमिकता दी जाए। एक खबर आज सामने निकल कर आई कि फर्जी हस्ताक्षर पर हुई कार्रवाई। कटरा में दिसंबर 2019 में जिस पंचायत शिक्षक की नियुक्ति 34,540 कोटि के सहायक शिक्षक के पद पर हो गई, वो अप्रैल 2020 तक पंचायत शिक्षक के वेतन का भी लाभ लेता रहा। इसी तरह कटरा में उच्च माध्यमिक विद्यालय में अंबेडकर नगर में अनुपस्थित शिक्षिका का फर्जी हस्ताक्षर बनाकर वेतन भुगतान किया गया। इन सभी मामलों में प्राथमिक शिक्षा निदेशक ने कटरा बीओ को विभागीय कार्रवाई के लिए अधीन करते हुए आरडीई को कार्रवाई संचालन अधिकारी बनाया है।
अगस्त के पहले हफ्ते में शुरू होगी सातवें फेज की शिक्षक बहाली। प्राथमिक तो प्राथमिक सीटेट बीटेट वाले जो 20 दिन का लगातार आंदोलन करके वो अपना नोटिफिकेशन लगभग ले ही चुके हैं। अब बात आती है स्टेट वालों की, तो आज देखिए एसटीटी के अभ्यर्थी का धरना शुरू। आप एक वीडियो देखे होंगे तमाम यूट्यूब प्लेटफॉर्म पे या सोशल मीडिया पे, जहां अभ्यर्थी कह रहे हैं कि हम मर जाएंगे लेकिन ये अनिश्चित आंदोलन तब तक चालू रहेगा जब तक नोटिफिकेशन के डेट नहीं आ जाता, हम लोग यहाँ से हिलने वाले नहीं है। यानी उसी उम्मीद, उसी जोश खरोश के साथ, जिस जोश खरोश के साथ प्राथमिक वाले बीटेट stet वाले 20 दिन लगातार अनिश्चितकालीन बैठक किए थे, धरना दिए थे, ठीक उसी भांति एसटीटी 2019 की बहाली अंक के आधार पर की जाए, इसकी मांग को लेकर सभी धरना पर बैठे हैं। मांग क्या उनका? एसटीटी अभ्यर्थियों का धरना शुरू है और उनकी मांग है अंकों के आधार पर बहाली की जाए। इस मांग को लेकर एसटीटी 2019 के अभ्यर्थियों ने सोमवार से गर्दनी बाग में अनिश्चितकालीन धरना शुरू कर दिया। एसटीटी बहाली संघ के जो हैं अध्यक्ष, उन्होंने कहा कि जून 2022 तक की रिक्तियों के एसटीटी 2019 में शामिल किया जाए। 2000 जून उन्नीस बाईस तक की बात कर रहे हैं, जून 2022 तक की रिक्ति सहित मांग की बात कर रहे हैं। और कहाँ तक ये सरकार मानती है कि एसटीटी 2019 की बहाली जो होगी अंकों के आधार पे होगी, ये अभी क्लियर नहीं है। हमने पिछला वीडियो बनाया था, आप प्ले लिस्ट में जाकर देख लीजिए कि किस तरह बहाली होने की पूरी संभावना है। हम धरना जारी रखेंगे, उन्होंने कहा। उन्होंने कहा कि सभी अभ्यर्थी सड़क पर हैं, बहाली की पूरी प्रक्रिया अंकों के आधार पर हो, सभी अभ्यर्थियों को ऑनलाइन सेंट्रलाइज तरीके से किया जाए। इस मौके पर अनिल कुमार, अमर इत्यादि उपस्थित थे। सेंट्रलाइज बहाली तो होगी, अंकों के आधार पर बहाली होगी या ना होगी, ये सरकार ने अपना स्टैंड क्लियर नहीं किया है। और इतिहास को देख लीजिए, जब तक पाँचवीं छठी जो बहाली प्रक्रिया हुई है उसमें B A plus B Ed भागा टू यानी नियमावली 2020 ही लागू हुई है और अभी तक नियमावली 2020 ही है। हाँ, सरकार अगर आगे भविष्य में संशोधित करती है आने वाले एक दो महीना में नोटिफिकेशन लाने से पहले, तो ये नई बात होगी और प्रक्रिया सेंट्रलाइज्ड होगी, डोमिसाइल नीति लागू होगी। शिक्षक की मौत पे परिजन बोले पैसे के अभाव में गई जान, ये विडंबना है और कहीं न कहीं लज्जित करने वाला विषय है। बीमारी के हालात में सोमवार की सुबह एक शिक्षक की मौत हो गई। राम उदय दास जो थे उन्होंने बताया कि पाँच महीनों से वेतन नहीं मिल रहा था, प्रमाण पत्रों की जांच के नाम पर विभाग ने वेतन को रोक रखा था। जांच प्रक्रिया पूरी भी हो गई, वेतन भुगतान का आदेश भी हुआ, लेकिन भुगतान नहीं मिला। सोमवार की रात उनकी मृत्यु हो गई। ये पढ़ते हुए भी मुझे थोड़ी सी गला रुंध रहे, इनको भावभीनी श्रद्धांजलि हमारे हमारी टीम की तरफ से। लेकिन सरकार इस सब चीज़ पे गौर करे, छोटी छोटी बातों पे। यहाँ पे अब देखिए, बिहार सरकार सामान्य प्रशासन विभाग द्वारा अधिसूचना जारी किया गया है। अधिसूचना किस संबंध में है तो कास्ट बेस्ड सर्वे के संबंध में है। आप लगातार अखबारों के फ्रंट पेज पे जाति गणना के विषय में आप पढ़ रहे होंगे। सरकार को इससे ज़्यादा डेवलपमेंट और शिक्षा पे खर्ची करनी चाहिए।
जाति गणना करने से क्या लाभ होगा ये तो हम नहीं जानते। राज्य सरकार अपने संसाधनों संसाधनों से जाति आधारित गणना कराएगी। दो छः दो हज़ार बाईस के मत संख्या नौ के रूप में लिए गए निर्णय निम्न प्रकार अधिसूचित किए जाते हैं। सरकार के स्तर पर जाति आधारित गणना कराने की जिम्मेदारी समान प्रशासन विभाग को दी जाएगी। जिला स्तर पर जिला पदाधिकारी इसके नोडल पदाधिकारी होंगे, इसके संपूर्ण प्रसार में रहेंगे। समान प्रशासन विभाग एवं जिला पदाधिकारी ग्राम स्तर, पंचायत स्तर एवं उच्च स्तरों पर विभिन्न विभागों के द्वारा अधीनस्थ कार्यों करने वाले कर्मियों की सेवा इस कार्य हेतु ले सकेंगे। जाति आधारित गणना के दौरान आर्थिक स्थिति के सर्वेक्षण का भी प्रयास किया जाएगा। जाति आधारित गणना के क्रियान्वयन हेतु पाँच सौ करोड़ रुपए का व्यय होने वाला है, तो ये बहुत बड़ी रकम है, पाँच सौ रुपये करोड़ का जो होगा अनुमानित है। उक्त राशि का प्रावधान बिहार आकस्मिक निधि से किया जाएगा। गणना के इस कार्य को फरवरी 2023 तक पूर्ण कर लिया जाएगा। जाति आधारित गणना के प्रकृति से समय पर विधानसभा के विभिन्न दलों के नेताओं को अवगत कराया जाएगा। रजनीश कुमार सरकार के उप मुख्य सचिव, छः छः दो हज़ार बाईस, आप देख सकते हैं। तो आज का मुख्य खबर यही था कि सबसे बड़ी खबर, बड़ी अपडेट्स कि कोर्ट में आनंद किशोर पेश हुए, जहां पे शिक्षा विभाग में लंबित मामले को देखा गया। साथ ही साथ माननीय जो जज थे वे काफ़ी स्ट्रिक्ट दिखे। आगे इसे अपडेट्स जो मिलती है आपको हमारे चैनल पे मिलेगी, बशर्ते आप चैनल को सब्सक्राइब कर बेल आइकन प्रेस कर दे। धन्यवाद।